तो इस वीडियो में बात करने वाले हैं कैसे आप syska stellar smartwatch को स्मार्टफोन के साथ कनेक्ट करके कंप्लीट कैसे एक एक फीचर्स यूज़ कर सकते हैं। कॉलिंग हो गया, खुद का फोटो सेट करना हो गया एंड स्मार्ट नोटिफिकेशंस हो गए, कंप्लीट इसको कैसे कनेक्ट करके स्मार्टफोन से यूज़ करना है, सब कुछ इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं। सो वीडियो में आगे बढ़ने से पहले अगर आप चैनल पर तो चैनल कर दीजिए सब्सक्राइब एंड वीडियो कर दीजिए लाइक। सो चलिए चलते हैं फटाफट इसको हम कनेक्ट करके देखते हैं कंप्लीट ऑल फीचर्स जो है कैसे यूज़ करना है। चलिए बात करते हैं कैसे इस syska stellar smartwatch को स्मार्टफोन से कनेक्ट करके कंप्लीट एक एक फीचर्स यूज़ करने हैं। तो फर्स्ट ऑफ ऑल देख सकते हो कुछ इस तरीके से इस पावर बटन के लिए इसका यूज़ कर सकते हो एंड ऑन ऑफ करने के लिए इस भी इसका यूज़ कर सकते हो। एंड इसी के साथ बात करें तो इसका आप स्पोर्ट्स मोड ओपन करने के लिए यूज़ कर सकते हो। अगर इसको आप प्रेस करके रखते हो कुछ इस तरीके से then जो है पावर ऑफ कर सकते हो यहाँ से। एंड इसी के साथ बात करें इसको अगर आप प्रेस करके रखते हो then जो है आप वॉच फेसेस चेंज कर सकते हो। एंड सिंपली कुछ इस तरीके से प्रेस करके रख के भी वॉच फेसेस चेंज कर सकते हो। और फीचर्स की बात करें इस साइड स्लाइड करते हो यहाँ से फ़ोन ऑन ऑफ कर सकते हो। यहाँ से कनेक्ट करके हम देखेंगे यहाँ पे आ जाएगा सभी options. Steps count, heart rate monitoring, यहाँ पे स्पोर्ट्स मोड देखने के लिए मिल जाता है, म्यूजिक कंट्रोल, वेदर अपडेट देख सकते हो। यहाँ पे स्क्रॉल डाउन करते हो यहाँ से power saving mode on off कर सकते हो, theatre mode, torch on off कर सकते हो, यहाँ से वाइब्रेशन ऑन ऑफ कर सकते हो, यहाँ से ब्राइटनेस एडजस्ट कर सकते हो। ऑल्सो बात करते हो यहाँ से जो है सेटिंग में जा सकते हो, स्टॉप वॉच का यूज़ कर सकते हो, अलार्म यहाँ से ऑन ऑफ कर सकते हो, यहाँ से टाइमर का यूज़ कर सकते हो, फ़ोन ऑन ऑफ कर सकते हो यहाँ से। ऑल्सो बात करें कॉल रीसेट कर सकते हो, रिंग एंड वाइब्रेशन क्या होना चाहिए या नहीं होना चाहिए वो यहाँ पे सेट कर सकते हो, ब्राइटनेस यहाँ पे एडजस्ट कर सकते हो, यहाँ से वाइब्रेशन ऑन ऑफ कर सकते हो, रीसेट कर सकते हो, पावर ऑफ कर सकते हो अबाउट में, एंड क्यूआर कोड स्कैन करके ऐप डाउनलोड कर सकते हो जिसको जिससे इसको कनेक्ट करना है। इधर आप स्लाइड करते हो तो कुछ इस तरीके से काफ़ी सारे यहाँ पे मेनू ओपन हो जाते हैं। मेनू में काफ़ी सारे यहाँ पे ऑप्शंस देखने के लिए मिल जाते हैं। जैसे कि यहाँ पे आप गेम भी देख सकते हो, यहाँ पे गेम देखने के लिए मिल जाता है, दो तरीके के गेम मिल, मिल जाता है जो कि फन है, टाइम पास के लिए आप खेल सकते हो। ऑल्सो बात करें तो यहाँ से सेटिंग में आप जा सकते हो, म्यूज़िक कंट्रोल देखने के लिए मिल जाता है यहाँ पे कुछ इस तरीके से आप यहाँ पे म्यूज़िक कंट्रोल यहाँ पे आ जाएगा एंड उसके बाद यहाँ से क्लिक करके आप जा सकते हो। यहाँ से आप कैमरा कंट्रोल का भी फीचर्स देखने के लिए मिल जाता है, कुछ इस तरीके के जो है फीचर्स यहाँ पे आपको देखने के लिए मिल जाता है मेन्यू में। एंड स्लाइड अप करते हो तो इस पर क्लिक करके नोटिफिकेशंस वगैरह देख सकते हो, pedometer, sleep monitoring, training, heart rate monitoring, phone call, S P O two monitoring, weather update, camera player, music player, breath exercise, game, flash light and setting में यहाँ से जो है आप जा सकते हो। तो कुछ इस तरीके का फीचर्स आप यूज़ कर सकते हो स्मार्ट वॉच से। आप कनेक्ट करके कंप्लीट कैसे और फीचर्स आप कैसे यूज़ कर सकते हो उसके बारे में हम जानते हैं। तो फर्स्ट ऑफ ऑल आपको एक ऐप डाउनलोड करना होगा जिसका नाम है सिस्का एक्टिव। कुछ इस तरीके का एप्लीकेशन होगा, आपको डाउनलोड कर लेना है, देख सकते हो। एंड डाउनलोड करने के बाद इसको ओपन करना है, तो यहाँ से मैं डाउनलोड कर लिया हूँ, इसको ओपन करता हूँ। एंड उससे पहले एक बार अपने आपके स्मार्ट वॉच को जो है रीसेट कर लेना है। ये सब प्रोसेस करने से पहले यहाँ से सेटिंग में चले जाना है। सेटिंग में जाके सबसे लास्ट में यहाँ पे देखेंगे रीसेट का ऑप्शन है, रीसेट कर लेना है एक बार ये प्रोसेस करने से पहले। उसके बाद यहाँ से अपना प्रोफाइल सेट कर लेना है। उसके बाद यहाँ पर राइट पे क्लिक करना है। उसके बाद यहाँ से ऑलो कर देना है। ऑलो करने के बाद देख सकते हो कुछ इस तरीके का इंटरफेस आएगा। तो यहाँ से आपको बीच वाले पे क्लिक करना है। यहाँ पे क्लिक करने के बाद कुछ इस तरीके का इंटरफेस आएगा, ऐड ए डिवाइस का ऑप्शन है, यहाँ पे आपको क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद वाइल यूजिंग द ऐप पे क्लिक करना है सबसे ऊपर वाले ऑप्शन पे। उसके बाद सर्चिंग फॉर स्मार्ट वॉच कुछ इस तरीके का ऑप्शन आना स्टार्ट हो जाएगा। एंड उसके बाद आपको थोड़ा सा वेट करना है, यहाँ पे सर्चिंग स्टार्ट हो, हो गया है। एंड यहाँ पे देख सकते हो हमारा स्मार्ट वॉच सर्च में आएगा। एंड अगर नहीं आता है तो फिर से हमें एक बार बैक जाना है, फिर से ऐड ए डिवाइस पे क्लिक करना है यहाँ पे एंड हमें वेट करना है स्मार्ट वॉच का। सो यहाँ पे देख सकते हो अभी नहीं आया, फिर भी ये दूसरा स्मार्ट वॉच है, यहाँ पे स्टीलर करके आएगा। तो थोड़ा सा हम वेट करते हैं। एंड यहाँ पे देख सकते हैं अभी हमारा स्मार्ट वॉच का जो है ब्लूटूथ ऑन है। एंड यहाँ पे हम आते हैं, यहाँ पे देख सकते हैं। एंड यहाँ पे देख सकते हो फ़ोन ऑन है, यहाँ पे ये फ़ोन को ऑन रखना है आपको, ठीक है। फ़ोन ऑन है एंड यहाँ से देख सकते हैं अभी भी ऑप्शन नहीं आया। फिर से हम आके फिर से ऐड डिवाइस का ऑप्शन पे क्लिक करते हैं। एंड यहाँ पे हम वेट करते हैं, कुछ इस तरीके से आपको करना है। एंड करने के बाद देख सकते हो Stellar S W two eight zero option यहाँ पे आ चुका है। आपको ये जो फ़ोन वाला ऑप्शन है ये ऑन होना चाहिए, ये भी आपको ध्यान रखना है। एंड उसके बाद कुछ इस तरीके से देख सकते हो Stellar S W two eight zero आ गया है सबसे ऊपर वाला, ये हमारा स्मार्ट वॉच है, इस पर आपको क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद कुछ इस तरीके से कनेक्टिंग स्टार्ट हो जाएगा, आपको थोड़ा सा वेट करना है। कनेक्टिंग देख सकते हो कनेक्टेड हो गया है, नाइन्टी परसेंट बैटरी चार्ज है। आपको फिर भी थोड़ा सा वेट करना है जब तक ये ब्लूटूथ पेयरिंग का ऑप्शन ना आए। ये ऑप्शन आ जाए उसके बाद आपको पेयर पे क्लिक करना है। एंड यहाँ पे देखेंगे ऊपर में हमारा ब्लूटूथ कनेक्ट हो गया है। एंड जब तक ब्लूटूथ से कनेक्ट नहीं होता है तब तक आप कॉलिंग वगैरह यूज़ नहीं कर पाएंगे, तो आपको वेट करना है एंड ब्लूटूथ से कनेक्ट करना है। एंड अगर ऑप्शन नहीं आता है ब्लूटूथ से कनेक्ट होने का तो आपको क्या करना है, यहाँ पे ब्लूटूथ में चला जाना है, ब्लूटूथ के सेटिंग में चले जाना है। एंड यहाँ से मैनुअली आपको सर्च करके ये आ जाएगा Stellar S Stellar S W two eight zero audio करके आएगा। एंड इसको आपको मैनुअली कनेक्ट कर लेना है अगर कॉलिंग वगैरह वर्क नहीं कर रहा है तो, ठीक है। तो अभी हमने यहाँ से कनेक्ट हो गया है हमारा। उसके बाद यहाँ पे देख सकते हो सबसे ऊपर जो ऑप्शन है वॉच फेसेस का है, यहाँ पे क्लिक करके काफ़ी सारे वॉच फेसेस है, मोर वॉच फेसेस पे क्लिक करके यहाँ से काफ़ी सारे ऑप्शंस आ जाएंगे जो कि इंटरनेट के थ्रू लोड होंगे। तो यहाँ पे जैसा इंटरनेट होगा उस हिसाब से जल्दी या, या लेट लोड होगा। यहाँ पे लोड होने के बाद जिसको भी आपको सेट करना है उस पर सिंपली इस तरीके से क्लिक करके डाउनलोड पे आप क्लिक करेंगे तो वो सेट हो जाएगा। एंड खुद का फोटो कैसे सेट कर सकते हैं तो यहाँ पे एडिट का ऑप्शन है, इस पर क्लिक करना है। सो एडिट वाले ऑप्शन पे क्लिक करते हैं। उसके बाद सिलेक्ट पिक्चर पे क्लिक करना है। उसके बाद यहाँ से जो भी फोटो आपको सिलेक्ट सेट करना है वो सिलेक्ट करके यहाँ से अपने हिसाब से क्रॉप कर लेना है। एंड क्रॉप करने के बाद यहाँ से ऊपर में राइट में क्लिक करना है। राइट में क्लिक करने के बाद टाइम देख सकते हो पूरा फेस पे आ रहा है, तो यहाँ पे टाइम पोजीशन हम चेंज कर सकते हैं। यहाँ पे बिलो कर देते हैं, डन करते हैं, नीचे आ गया है। यहाँ टाइम के ऊपर क्या दिखना चाहिए तो कुछ नहीं दिखना चाहिए, क्लोज कर देना है। टाइम के नीचे डेट दिखना चाहिए तो डेट हमने यहाँ पे टाइम का कलर भी जो है आप चेंज कर सकते हो। एंड फाइनली आपको क्या करना है, सेव पे क्लिक कर देना है। ये सभी चीज़ें करके सेव पे क्लिक करने के बाद देख सकते हो स्विचिंग बैकग्राउंड स्टार्ट हो जाएगा। एंड स्मार्ट वॉच में भी आप देख सकते हो लोडिंग स्टार्ट हो गया है। एंड काफ़ी फास्ट काफ़ी जल्दी जो है यहाँ पे हमारा खुद का फोटो सेट हो जाएगा। एंड देख सकते हो देखते देखते यहाँ पे सिक्सटी परसेंट हो गया एंड सेवेंटी परसेंट एंड और थोड़ा सा वेट करते हैं, हंड्रेड परसेंट होते ही आप देखेंगे हमारा फोटो यहाँ पे सेट हो जाएगा।
सो देख सकते हो कुछ इस तरीके से काफ़ी अच्छे तरीके से देख सकते हो हमारा फोटो यहाँ पे स्मार्ट वॉच पे सेट हो गया है। एंड कुछ इसी तरीके से आप यूज़ करके आप अपना खुद का फोटो जो है स्मार्ट वॉच पे सेट कर सकते हो। इसी के साथ आगे बात करते हैं और फीचर्स की, तो यहाँ पे नोटिफिकेशन का एक ऑप्शन है। यहाँ पे अगर हम जाते हैं तो यहाँ से हम फ़ोन को ऑन कर लेते हैं, यहाँ से फ़ोन को ऑन कर लेते हैं कुछ इस तरीके से। यहाँ से ऑलो कर देना है, फिर से ऑलो कर देना है, फिर से ऑलो कर देना है, जो भी परमिशन मांगे आपको ऑलो कर देना है। एंड यहाँ से फ़ोन का देख सकते हो ऑन हो गया है, लेकिन फ़ोन का अभी भी आप यूज़ नहीं कर सकते हो। कैसे यूज़ करना है आगे हम देखते हैं। सो यहाँ से एक नोटिफिकेशन एसेस लिखा हुआ है, देख सकते हैं छोटा सा लिखा हुआ है नोटिफिकेशन एसेस, इस पर आपको क्लिक करना है, ठीक है। इस पर क्लिक करने के बाद कुछ इस तरीके से इंटरफेस आएगा। यहाँ पे आपको सिस्का एक्टिव एप्लीकेशन को ढूंढना है एंड ढूंढने के बाद इस पर क्लिक करना है। इस पर क्लिक करने के बाद यहाँ से इसको ऑलो कर देना है, यहाँ से भी आपको ऑलो कर देना है। तो कुछ इस तरीके से ये ऑन हो जाएगा। उसके बाद आपको बैक आ जाना है। बैक आने के बाद अब अगर कॉल का नोटिफिकेशन वगैरह कॉलिंग वगैरह अगर हम करेंगे देन यहाँ पे कॉलिंग वगैरह रिसीव होगा, वो भी मैं आपको करके दिखाऊंगा। सबसे पहले यहाँ पे बात करते हैं सोशल मीडिया का नोटिफिकेशंस वगैरह ऑन कर सकते हो। सपोज व्हाट्सएप का मैं यहाँ से ऑन कर सकता हूँ, इंस्टाग्राम यहाँ पे देख सकते हो, ट्विटर हो गया, फेसबुक हो गया, ये सारे एप्लीकेशंस के आप नोटिफिकेशंस यहाँ पे ऑन कर सकते हो। सो एक बार हमने कॉलिंग का एंड व्हाट्सएप का ऑन किया है। सो एक बार कॉल करके एंड व्हाट्सएप नोटिफिकेशन भेज के मैं दिखाता हूँ। सो एक बार मैं कॉल करता हूँ दूसरे स्मार्ट स्मार्टफोन से इस स्मार्टफोन पे। सो मैंने वहाँ से कॉल कर दिया है एंड अभी हम देखेंगे कॉल यहाँ पे स्मार्ट वॉच पे आएगा। सो थोड़ा सा हम वेट करते हैं। सो देख सकते हैं कॉल आ गया है एंड रिंग भी आप सुन सकते हैं किस तरीके से रिंग हो रहा है। सो कुछ इस तरीके से कॉलिंग यूज़ कर सकते हैं। देख सकते हैं कॉल आ गया है एंड यहाँ से कॉल को रिसीव एंड रिजेक्ट कर सकते हैं। सो यहाँ से हम रिसीव करते हैं एंड रिसीव करने के बाद जो है आप कॉल को स्मार्ट वॉच से यहाँ से रिसीव होने दीजिए। सो यहाँ से हम, हमने कॉल को रिसीव कर लिया, देख सकते हैं। रिसीव करने के बाद यहाँ से आप म्यूट कर सकते हो कॉल को, यहाँ से फ़ोन पे ट्रांसफ़र कर सकते हो, फिर से स्मार्ट वॉच पे ट्रांसफ़र कर सकते हो, यहाँ से वॉल्यूम कम ज़्यादा कर सकते हो अपने हिसाब से। इसी के साथ बात करें उसके बाद जो है कॉल को यहाँ से एंड कर सकते हो कुछ इस तरीके से। अब जो मैं बोल रहा था कॉलिंग का, अगर हम इसे स्लाइड करते हैं देख सकते हो अब यहाँ पे रिसेंट कॉल्स देख सकते हो, यहाँ से डायल कर सकते हो कॉल को, यहाँ से कॉन्टैक्ट आप जो सेव कर दोगे स्मार्टफोन से वो यहाँ पे देख सकते हो। कुछ ये फीचर्स यहाँ से आप यूज़ कर सकते हो कुछ इस तरीके से। एक बार सोशल मीडिया का नोटिफिकेशन भेज के दिखाता हूँ। सो दूसरे व्हाट्सएप से मैं इस व्हाट्सएप पे जो है नोटिफिकेशन सेंड कर दिया है मैंने एंड देखेंगे अभी किस तरीके से नोटिफिकेशन रिसीव होता है। तो व्हाट्सएप से मैं दूसरे व्हाट्सएप से इस व्हाट्सएप पे मैं मैसेज सेंड कर दिया हूँ एंड फिर से हम देख लेते हैं, थोड़ा सा वेट करते हैं। सो मैसेज हमने भेज दिया है एंड मैसेज जो है रिसीव नहीं हो रहा है यहाँ पे। एंड फिर से एक बार क्या करना है हमें, ये जो व्हाट्सएप का है इसको आपको ऑफ करके एंड फिर से आपको जो है ऑन करना है। कुछ इस तरीके से ऑन करते हैं। नोटिफिकेशन एसेस में आपको जाके एक बार और चेक कर लेना है यहाँ पे ये ऑन है या नहीं। तो देख सकते हैं ऑन है एंड व्हाट्सएप का फिर से हमने ऑफ करके ऑन किया एंड फिर से एक बार जो है नोटिफिकेशन भेज के दिखाता हूँ मैं। एंड फिर से मैं एक बार नोटिफिकेशन भेजता हूँ।
एंड नोटिफिकेशन वहाँ से सेंड कर दिया है मैंने एंड वेट करते हैं, देखते हैं मैसेज वगैरह आता है कि नहीं। तो देख सकते हैं फ़ोन में नोटिफिकेशन आ जा रहा है लेकिन स्मार्ट वॉच पे नोटिफिकेशन नहीं आ रहा है। सो ये क्या प्रॉब्लम आ रहा है अभी हम देखते हैं। सो अगर व्हाट्सएप का नोटिफिकेशन नहीं आता है तो आपको क्या करना है, फिर से यहाँ पे जाना है, यहाँ से रिमूव कर देना है एंड रिमूव करके फिर से जो है कनेक्ट करना है। तो हमने कनेक्ट कर लिया है एंड अब जो है आपको व्हाट्सएप का नोटिफिकेशन भेज के दिखाता हूँ। सो दूसरे व्हाट्सएप से मैं मैंने जो है मैसेज सेंड कर दिया है एंड अब हम देखेंगे यहाँ पे भी नोटिफिकेशन आएगा एंड यहाँ पे देख सकते हो स्मार्ट वॉच पे भी नोटिफिकेशन आ गया है। एंड इसको आप यहाँ से मैसेजेस में भी जाके यहाँ से व्यू कर सकते हो, देख सकते हो। सो मैंने यहाँ पे सेंड किया है subscribe and press bell icon कुछ इस तरीके से। एंड इमोजी के जगह इमोजी लिख के आ रहा है तो देख सकते हो कुछ इस तरीके से सोशल मीडिया का नोटिफिकेशन जो है आप रिसीव कर सकते हो। एंड कोई प्रॉब्लम आता है तो जैसे मैंने बताया सेम प्रोसेस आपको करना है। बाकी सोशल मीडिया का भी नोटिफिकेशन यहाँ से आप रिसीव कर सकते हो एनेबल करके। इसी के साथ बात करें उसके बाद अलार्म का ऑप्शन है, यहाँ से आप अलार्म सेट कर सकते हो और उस अलार्म को स्मार्ट वॉच से ऑन ऑफ कर सकते हो। As a shutter button use कर सकते हो वाइल यूजिंग the app पे क्लिक करके कुछ इस तरीके से यहाँ पे क्लिक करके then जो है इस तरीके से कुछ फोटो आप जो है क्लिक कर सकते हो। इसी के साथ बात करें तो फेवरेट कॉन्टैक्ट का कॉन्टैक्ट का एक ऑप्शन है, यहाँ पे आप ऐड पे क्लिक करके कुछ कॉन्टैक्ट ऐड कर सकते हो जो कि आप यहाँ पे शो होंगे। इसी के साथ बात करें अदर्स का ऑप्शन है, यहाँ पे क्लिक करके फाइंड my device का यूज़ कर सकते हो जो कि स्मार्ट वॉच वाइब्रेट होना स्टार्ट हो जाएगा। टाइम फॉर्मेट को यहाँ पे 12 और 24 आवर में चेंज कर सकते हो, यूनिट सिस्टम चेंज कर सकते हो, do not disturb mode on off कर सकते हो। यहाँ पे कंट्रोल फोन म्यूजिक वो यहाँ पे ऑन ऑफ कर सकते हो, battery saving mode on off कर सकते हो, लैंग्वेज यहाँ पे जो है आप सेट कर सकते हो। साथ ही में screen time out, screen time out कितने सेकंड बाद डिस्प्ले ऑफ होना चाहिए वो आप ओनली जो है इस ऐप से ही सेट कर सकते हो, फ़ोन से ही सेट कर सकते हो, इसमें ये ऑप्शन देखने के लिए नहीं मिलता है। यहाँ से आप रीसेट कर सकते हो, quick view rise to wake feature को ऑन ऑफ कर सकते हो, यहाँ से ड्रिंक वाटर रिमाइंडर को ऑन ऑफ कर सकते हो, वेदर अपडेट यहाँ पे आप सेट कर सकते हो, यहाँ पे अपना अपना सिटी सिलेक्ट कर सकते हो, यहाँ पे आपको सर्च कर लेना है जो भी आपको सिटी सेट करना है, यहाँ से सर्च करके कुछ इस तरीके से जो है सिटी यहाँ पे सेट कर सकते हो। उसके बाद उस सिटी का जो है वेदर आप यहाँ पे देख सकते हो, आपको मैं दिखा देता हूँ कुछ इस तरीके से जो है वेदर आप देख सकते हो आप अपने स्मार्ट वॉच में। इसी के साथ बात करें कुछ इस तरीके से कंप्लीट इसको यूज़ कर सकते हो। एंड आपको I hope complete एक एक फीचर्स जो है यूज़ करना आ गया होगा, कॉलिंग वगैरह एंड फोटो सेट करना आप कंप्लीट सीख गए होंगे। बाकी कोई भी क्वेश्चन हो तो इंस्टाग्राम का लिंक डिस्क्रिप्शन में, वहाँ से फॉलो करके मैसेज करके पूछ सकते हैं। एंड इसका Buy Link डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, वहाँ से आप इसको चेकआउट कर सकते हो। Unboxing and Review वीडियो वो भी मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा। एंड I and channel को जरूर Subscribe करके बेल आइकन प्रेस कीजिएगा। सो, आपने देखा इस स्मार्ट वॉच को कैसे स्मार्टफोन के साथ कनेक्ट करके कंप्लीट एक एक फीचर्स यूज़ कर सकते हैं। एंड I hope ये वीडियो आपको पसंद आया होगा। वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक कीजिएगा, चैनल पर तो चैनल को Subscribe करके बेल आइकन जरूर प्रेस कीजिएगा। एंड ठीक है फ्रेंड्स, thank you, जय हिंद।